अभी राइपूर से नागपूर तक का तिसरी लाइन का काम बहुत तेजी से चालू है यहाँ पर अभी पुरा रेलेवे लाइन का काम चल रहा है कहीं कहीं पर अभी मुरूम बिछाने का काम चल रहा है तो कहीं पर अभी गिट्टी बिछाने का कार्य चल रहा है अभी कहीं जगा तो पट्री भी बिच चुके रा करीबन राइपूर से लेकर राजनन गाव तक का पुरे पट्री बिचाने का काम पूरा हो चुका है उसके आगे डोंगर गड़ तक भी कहीं कहीं पर पट्री बिचे हुए हैं उसके आगे गोंदिया तक पुरा यह काम अभी बहुत तेजी से चल रहा है पुरा मिट्टी बिचाने का आप देख सकते हैं यहां पर अभी हाई-स्पीड रेल का भी ट्रायल होगा, जो कि बिलासपूर से नागपूर तक कि जो हाई-स्पीड ट्रेन इसी रूट में चलने वाली है, इसके नई लाइज बन जाने साइ यहां पर defense rail क भी ट्रायल चालू हो जाएगा, आप देख सकते हैं यहाँ पर पूरी रेलवे लाइन बिछाने का काम बहुत जगा पर पूरा हो चुका है यह तिसरी लाइन है जो बिलासपूर से बनते हुए आ रहा है खेर रायपूर से बिलासपूर 3 लाइन थी तो वहाँ पर 4 लाइन का कार्या शुरू हुआ है और रायपूर से लेकर नाकपूर तक तिसरी लाइन का काम बहुत तेजी से चल रहा है यह करीबन 2 साल में कम्प्लीट होने की समभावना है यहां पर कई जगा पर इस्टेशनों को भी डेवलप करने की क्रिया चल रही है इस तिसरी रेलवे लाइन के काम पूरा हो जाने पर लोगों को बहुत फायदा होगा इससे माल गारियों को भी बहुत फायदा होगा जिससे माल गारी से समान को एक इस्थान से दुसरे इस्थान ले जाने में भी कोई दिक्कत नहीं आएगी वैसे तो इस तिसरी लाइन का काम होने का समय 2024 तक का डेड लाइन दिया गया पर काम की तेजी को देखते हुए या 2022 तक कपलिट होने की संभावना है या उससे पहले भी हो सकता है अभी माल गाड़ियों के कारण एक्सप्रेस या सुपरफास ट्रेन कभी कभी लेट हो जाती है इस तिसरी लाइन बन जाने से उनको वह माल गाड़ी अपने सेपरेट रूट पर चलेगी और इस रूट पर सुपरफास ट्रेने भी चल सकीए आपको या जानकारी अच्छी लगी तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक और शेयर करना ना भूले धन्यवाद